नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। तो दोस्तों आज हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं तत्सम तद्भव शब्दों के MCQ के बारे में। यह हमारा टॉपिक जो आजकल हिंदी व्याकरण की सीरीज चल रही है, हिंदी व्याकरण का 30 दिन का कोर्स, उसमें तत्सम तद्भव वाला टॉपिक हम आपको कंप्लीट करा चुके हैं और आज हम इसके MCQ यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और इसी प्रकार के प्रश्न दोस्तों आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, चाहे आपको पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हो, पटवारी का एग्जाम हो या फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम। तो ये सभी एग्जाम के लिए दोस्तों हमारी जो हिंदी व्याकरण की सीरीज है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे जो टॉपिक वाइज MCQ सीरीज है तत्सम तद्भव शब्द के MCQ. पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में तद्भव शब्द है। तो यहाँ पे आपको तद्भव शब्द पहचानना है। तत्सम तद्भव आपको कैसे पहचानना है ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पे जो तद्भव शब्द है वो है यहाँ पे चौदह। चौदह का जो तत्सम रूप होता है वो होता है दोस्तों चतुर्दश। चतुर्दश इसका क्या होता है, तत्सम रूप होता है चौदह का। अब यहाँ पे जो अन्य ये तीन ऑप्शन है ये क्या है, ये तीनों तत्सम शब्द है। अग्नि का अगर हम तद्भव की बात करें तो अग्नि का जो तद्भव रूप होता है वो होता है आग। तत्सम यह जो संस्कृत का शब्द होता है जो शुद्ध रूप होता है, और तद्भव जो संस्कृत से बदले हुए रूप हैं शब्दों के, ये मैंने आपको बता दिया है। पुष्प का जो तद्भव रूप होता है वो होता है फूल, क्योंकि हम पुष्प का प्रयोग बहुत कम करते हैं, सीधे हम क्या बोलते हैं, फूल बोलते हैं। सलाका का जो तद्भव रूप है वो है सलाई। तो ये तीनों के यहाँ पे क्या हो गए, तद्भव रूप हो गए। और चौदह खुद में एक तद्भव शब्द है और चौदह का जो तत्सम रूप है वो है चतुर्दश। क्वेश्चन नंबर टू है बारात का तत्सम रूप। तो बारात का तत्सम रूप यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा वर यात्रा। वर यात्रा जो कि शुद्ध रूप है, संस्कृत का शब्द है, तो बारात का तत्सम रूप हो जाएगा वर यात्रा। आगे है क्वेश्चन नंबर थ्री, मिट्टी का तत्सम शब्द। ऑप्शन यहाँ पे आप दे सकते हो मृतिका, मटिका, मृटिका या मृट्टी। तो मिट्टी का जो तत्सम शब्द है वो है मृतिका, इसका ए ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। तो यहाँ पे आपको तद्भव शब्द पहचानना है, उलूक, कूप, ओझा या पुस्तक। तो यहाँ पे तद्भव जो शब्द है वो है ओझा। अब यहाँ पे जो ऑप्शन है इनको देख लेते हैं एक बार। ओझा यहाँ पे तद्भव है और इसका जो तत्सम शब्द होता है यानी तत्सम रूप होता है ओझा का, इसको आप नोट कीजिए, ये होता है उपाध्याय। उपाध्याय, ओझा का तत्सम रूप क्या है, उपाध्याय, और उपाध्याय का तब तद्भव रूप क्या हो जाएगा, ओझा हो जाएगा। अन्य ऑप्शनों को देख लेते हैं। उलूक, उलूक किसे कहा जाता है, उल्लू को।
यानी उल्लू का तत्सम रूप कौन सा है? उल्लूक है। और उल्लूक का तद्भव रूप कौन है? उल्लू है, क्योंकि उल्लू क्या है यहाँ पे? तत्सम शब्द है। कूप भी यहाँ पे तत्सम शब्द है और कूप का जो तद्भव रूप है वो है कुआँ। और उसी प्रकार पुस्तक भी यहाँ पे क्या है? तत्सम शब्द है और पुस्तक का जो तद्भव रूप है वो है पोथी। और ओझा यहाँ पे स्वयं में एक क्या हो गया? तद्भव शब्द हो गया, जिसका तत्सम रूप है उपाध्याय। इस प्रकार दोस्तों आपको जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो इन शब्दों की, उतना आपको याद ज़्यादा रहेगा। और प्रैक्टिस आप किस प्रकार कीजिए? प्रैक्टिस आपको इस प्रकार करनी है जैसे मैं यहाँ पे करा रहा हूँ, आपने ऑप्शन देखना है और अन्य ऑप्शनों के तत्सम और तद्भव शब्द भी वहाँ पे क्या करने हैं, उनको जानने का प्रयास करना है, क्योंकि इस प्रकार से आप एक क्वेश्चन के अंतर्गत चार ऑप्शन रहते हैं और चार तत्सम तद्भव शब्द आप क्या कर सकते हैं, उनको पढ़ सकते हैं, उनको याद कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाओगे हिंदी में भी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में एक शब्द तत्सम है। तो यहाँ पे आपको तत्सम शब्द बताना है। तो देखो यहाँ पे सपूत, सरीसृप, सांकल या सांझ। तो यहाँ पे सरीसृप आपका हो जाएगा तत्सम शब्द और सरीसृप जो कि तत्सम शब्द है। अब यहाँ पे अन्य ऑप्शन देखो, सपूत, सपूत एक क्या है दोस्तों? तद्भव शब्द है और सपूत का जो तत्सम रूप होता है वो होता है सुपुत्र। सुपुत्र को सपूत कहा जाता है, तो सुपुत्र इसका शुद्ध रूप यानी तत्सम रूप हो गया और सपूत हो गया तद्भव रूप। सांकल का अगर देखो आप यहाँ पे, तो सांकल का जो तत्सम रूप है वो है श्रृंखला और सांझ का जो यहाँ पे तत्सम रूप है वो है संध्या। संध्या सांझ का इस प्रकार लिखा जाएगा, थोड़ा वहाँ पे जगह जगह नहीं बची थी, तो सांझ का जो यहाँ पे तत्सम रूप हो जाएगा वो हो जाएगा संध्या। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। अधोलिखित में से तद्भव शब्द क्या है? यहाँ पे आपको बताना है तद्भव शब्द। देखो यहाँ पे ये टोटल थर्टी क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट थर्टी क्वेश्चन है ये जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो थर्टी में से आप कितने स्कोर स्कोर यहाँ पे कर सकते हैं, कितना आपका नंबर आ रहा है तीस में से कितने आपके सही जा रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अधोलिखित में तद्भव रूप है। तो तद्भव आपको बताना है और तद्भव है यहाँ पे पिटारा, और पिटारा का जो तत्सम रूप होता है वो होता है पिटक। पिटारा क्या है? तद्भव शब्द है और पिटारा का तत्सम शब्द कौन सा है? वो है पिटक। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में तद्भव शब्द है। तो यहाँ पे भी आपको तद्भव शब्द देखना है। तो देखो यहाँ पे ज्योत्सना ये तो तत्सम शब्द है, श्रेष्ठी भी और परीक्षा भी, तीनों के तीनों ये तत्सम शब्द है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। घर यहाँ पे तद्भव शब्द है और घर का अगर हम तत्सम रूप देखें तो वो है ग्रह।
गृह क्या है? तत्सम रूप है। और गृह का तद्भव यानी हाँ गृह का तद्भव क्या हो जाएगा? घर हो जाएगा। तो डी ऑप्शन हो जाएगा इसमें तद्भव शब्द कौन सा है? वो है घर। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। गधा का तत्सम रूप। तो गधा का जो तत्सम रूप हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पे है गधा, गधर्भ, गध्रभ या गर्धब। तो गधा का तत्सम रूप है गर्धब। डी ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए आप यहाँ पे, प्रिय का तद्भव शब्द। तो प्रिय यहाँ पे एक तत्सम शब्द है और इसका आपको तद्भव शब्द बताना है। तो यहाँ पे देखो पिया हो जाएगा इसका नौ का ए ऑप्शन, क्योंकि प्रेम हो नहीं सकता है। प्रिय यानी जिससे आप प्रेम करते हैं, तो प्रेम तो इसका हो नहीं सकता। प्रिया ये तो नहीं हो सकता है, और प्यार भी नहीं हो सकता है, यानी जिससे आप प्यार है, जिसे आप प्रेम कर सकते हो, उसे कहा जाता है प्रिया। और इसका तद्भव रूप हो जाएगा पिया, यानी ए ऑप्शन हो जाएगा नौ का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तो अभी आपको ये बताना है कि तत्सम शब्द इनमें से कौन सा नहीं है। कुसुम, भूसिका और वंश, ये तीनों यहाँ पे तत्सम शब्द है। नेह यहाँ पे तद्भव शब्द है, और नेह का जो तत्सम शब्द होता है, नेह का तत्सम शब्द हो जाएगा स्नेह। ठीक है, तो नेह का जो शुद्ध यानी तत्सम रूप हो गया वो कौन सा हो गया? स्नेह हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? पंख, पृष्ठ, लज्जा या शिला। तो देखो यहाँ पे जो तद्भव शब्द है वो है पंख, और पंख का तत्सम रूप क्या हो जाता है? पक्ष हो जाता है, पंख का तत्सम रूप। उसी प्रकार अब देखो ये तीनों के तीनों यहाँ पे क्या है? तत्सम है। पृष्ठ, लज्जा और शिला तीनों के तीनों क्या है? तत्सम शब्द है। और पृष्ठ का तद्भव हो जाएगा पीठ, लज्जा का हो जाएगा लाज और शिला का हो जाएगा सिल। इसका हो जाएगा तत्सम। पीठ, लज्जा का हो जाएगा, इसका ये तद्भव है, ठीक है, लाज और शिला का हो जाएगा सिल। और ये किस प्रकार के हैं? तो ये है तद्भव, तद्भव शब्द। और पंख का पक्ष क्या हो जाएगा? तत्सम रूप हो जाएगा। तो पंख यहाँ पे तद्भव शब्द है, ग्यारह का हो जाएगा ए ऑप्शन सही आंसर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? क्योंकि ये सारे के साथ देखो इंडिविजुअल टॉपिक वाले MCQ हैं, तो सारे के सारे क्वेश्चन अभी आपको क्या मिल जाएंगे, टॉपिक वाइज मिलेंगे। और मैंने आपको कहा था कि जब ये हिंदी व्याकरण का कोर्स होगा तो इसमें आपको टॉपिक के साथ साथ उसके संबंधी MCQ भी मिलेंगे।
ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस भी हो सके। और अभी जैसे ही ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद लगभग छः या सात दिन कंप्लीट हिंदी व्याकरण के मिक्सअप उसमें क्वेश्चन होंगे और आपके लिए पचास पचास या सौ सौ नंबर के Practice set वहाँ पे लाए जाएंगे, तो वो बहुत महत्वपूर्ण होंगे आपके लिए। तो इसलिए आपको इस कोर्स के साथ बना रहना है और अच्छा सा इस, अच्छा स्कोर आपको हिंदी में करना है। तो क्वेश्चन नंबर बारह है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम नहीं है? स्कंद तत्सम है, कपोत, हाँ क्योंकि कबूतर होता है और कबूतर का तत्सम रूप होता है कपोत। ईर्ष्या भी यहाँ पे क्या है, तत्सम शब्द है। तो हल्दी यहाँ पे तत्सम शब्द नहीं है और हल्दी का तत्सम रूप क्या होता है, हरिद्रा होता है। हल्दी का तत्सम रूप हरिद्रा होता है। देखो अब यहाँ पे अन्य ऑप्शन, तो ये तीनों तो तीनों क्या है, ये तीनों तत्सम शब्द हैं। तो स्कंद का जो तद्भव होता है कंधा होता है, कंधे को शुद्ध रूप से स्कंद कहते हैं, ठीक है। कपोत, तो कपोत का जो तत्सम रूप हो, तद्भव रूप होता है वो होता है कबूतर, यानी कबूतर का तत्सम शब्द कौन सा हो गया, कपोत हो गया। और ईर्ष्या का तद्भव रूप होता है ईर्षा। और हल्दी यहाँ पे स्वयं एक तद्भव शब्द है, तो हल्दी का क्या हो जाएगा, हरिद्रा हो जाएगा तत्सम शब्द। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? यहाँ पे भी आपको तत्सम बताना है। तो सांप ये तो तत्सम नहीं है क्योंकि सांप का तत्सम होता है सर्प। चिन्ह ये भी आपका तत्सम नहीं है। बीणा, बीणा भी तत्सम नहीं है क्योंकि बीणा का जो तत्सम रूप होता है वो वीणा होता है, बी नहीं होता है, वी होता है, वीणा। तो यहाँ पे विस्मय हो जाएगा सही आंसर, विस्मय यहाँ पे क्या हो जाएगा, तत्सम शब्द हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, एकल शब्द का तद्भव शब्द। तो एकल का तद्भव हो जाएगा अकेला। एकल यानी जो अकेला रहने वाला है वो एक ही है, तो एकल का तद्भव अकेला। हम न हम अकल बोलते हैं न हम अकेल बोलते हैं, हम बोलते हैं अकेला। तो अकेला क्या है, तद्भव रूप है एकल का। पंद्रह है, करपट शब्द का तद्भव शब्द। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया है और वैसे ये टॉप थर्टी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सारे के सारे, कई बार ये एग्जाम में बार बार पूछे जा चुके हैं। करपट शब्द का तद्भव शब्द है कपड़ा, सी ऑप्शन होगा इसका सही आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। मक्खी शब्द का तत्सम रूप क्या है? तो मक्खी का तत्सम रूप हो जाएगा मक्षिका, इसका डी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हल्दी शब्द का तत्सम रूप। अभी आपको ये पहले भी इस इस हाँ इसके जैसे क्वेश्चन आए थे एक, और उसमें मैंने आपको हल्दी का तत्सम रूप भी बताया था। तो हल्दी का जो तत्सम रूप हो जाएगा वो हो जाएगा हरिद्रा, यानी इसका सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, नारियल शब्द का तत्सम रूप। तो नारियल का हो जाएगा नारिकेल, ए ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। उन्नीस है, सींग का आपको बताना है तत्सम रूप यानी संस्कृत रूप। तो सींग का क्या होता है दोस्तों? तो देखो यहाँ पे कई अभ्यर्थी इसमें कंफ्यूज होते हैं, इसमें और इसमें, ए ऑप्शन और सी ऑप्शन में। तो सींग का क्या होगा? श्रृंग होगा, ठीक है, श्रृंग होगा, ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सींग का तत्सम रूप हो जाएगा श्रृंग। क्वेश्चन नंबर बीस है, कौन सा शब्द तत्सम है? शुश्रूषा, सुन्नर, अपजस या अच्छ। तो ये तो खैर सभी को मालूम होगा, इसमें सिंपल सा दिख रहा है, शुश्रूषा इस सा का इसमें प्रयोग किया गया है, तो शुश्रूषा इसमें क्या है? तत्सम शब्द हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सिंगार शब्द का तत्सम है। तो सिंगार का जो तत्सम हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी ऑप्शन। देखो यहाँ पे आप श्रृंगार, ठीक है, ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो श्रृंगार शब्द का तत्सम हो जाएगा श्रृंगार, यानी सी ऑप्शन, इक्कीस का सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। बाईस है, इनमें कौन सा शब्द तद्भव है? मधुप, मधुकर, भ्रमर और भंवरा। तो भंवरा यहाँ पे क्या हो जाएगा? तद्भव हो जाएगा। और जबकि भंवरा का जो तत्सम रूप है वो यहीं पे है सी ऑप्शन में, भ्रमर। भ्रमर तत्सम रूप है और भ्रमर का तद्भव हो जाएगा भंवरा। डी ऑप्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। मधुप, मधुकर ये भी तत्सम रूप है, भंवरा यहाँ पे तद्भव रूप है। तेईस है मुद्री, मुद्री का तत्सम रूप। तो मुद्रिका जो मुंदड़ी होती है या मुद्री उसको कहा जाता है, तो वो तो आम भाषा में उसे कहा जाता है, लेकिन इसका जो शुद्ध तत्सम शब्द होता है, तत्सम रूप होता है, वो होती है मुद्रिका। डी ऑप्शन होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, ढीठ शब्द का तत्सम रूप। ढीठ का मतलब होता है जो निडर या जो बेझिझक होता है, जो किसी भी काम को सीधे कर लेता है, चाहे उसमें कितना भी रिस्क हो, तो उस व्यक्ति को कहा जाता है ढीठ। और ढीठ शब्द का जो तत्सम रूप है यहाँ पे वो हो जाएगा धृष्ट। डी ऑप्शन धृष्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, गेहूं शब्द का तत्सम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है गेहूं। और गेहूं का जो तत्सम होता है वो होता है गोधूम। गोधूम क्या होता है? गेहूं का तत्सम शब्द, तत्सम रूप। अब एक और शब्द दोस्तों इसी प्रकार से एक आता है गोधूली, क्योंकि गोधूली और गोधूम में बहुत अभ्यर्थी बहुत ही कंफ्यूज होते हैं। गोधूली का मतलब क्या होता है?
गाय के पैर से उठने वाली धूली, क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है शब्द गोधूली का अर्थ क्या है। तो गोधूली का है गाय के पैर से उठने वाली धूल। और देखो पहले क्या होता, जब गाय शाम के टाइम घर वापस आती तो उनके पैर से धूल उठती, तो उस समय को क्या कहते थे, गोधूली कहते थे। और ये कौन समय रहता था, तो संध्या का समय। तो संध्या के समय को कहा जाता है गोधूली। तो अगर प्रश्न बनता है कि गोधूली का अर्थ क्या है, तो संध्या के समय, मतलब गोधूली किसे कहा जाता है, तो संध्या के समय को कहा जाता है गोधूली। और गोधूली का मतलब क्या होता है, तो गाय के पैर से उठने वाली धूली। तो शाम के टाइम जब गाय आती तो उनके पैर से धूल उड़ती वो आसमान में दिखाई देती थी और वो संध्या का समय होता था, तो संध्या के समय को इसलिए गोधूली कहा जाता है। और गेहूं का तत्सम रूप क्या है, तो वो है गोधूम। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में तत्सम शब्द है। तो यहाँ पे आपको तत्सम शब्द बताना है। तो देखो यहाँ पे कान, कान यहाँ पे तद्भव है और कान का जो तत्सम रूप है वो है कर्ण। जीभ यहाँ पे तद्भव शब्द है और जीभ का जो तत्सम रूप होता है वो होता है जिह्वा, जिह्वा, ठीक है। मुख यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, तत्सम शब्द हो जाएगा और मुख का जो तद्भव रूप होता है वो होता है मुहा। देखो मुहा जबकि बहुत सारे अभ्यर्थियों को क्या लगेगा कि ये किस प्रकार का ये तत्सम हो सकता है, लेकिन मुँह क्या हो जाएगा, तद्भव हो जाएगा और इसका तत्सम क्या है, मुख। और दांत यहाँ पे तद्भव है तो दांत का तत्सम हो जाएगा दंत। तो यहाँ पे सी ऑप्शन है, मुख क्या है, तत्सम शब्द है और मुख का तद्भव रूप होता है मुँह। सत्ताईस है, निम्नलिखित में से कौन शब्द तत्सम नहीं है? तो तत्सम यहाँ पे नहीं है, कौन नहीं होगा, तो यहाँ पे आंख क्या हो जाएगा, तत्सम नहीं होगा, क्योंकि आंख का जो तत्सम रूप होता है वो अक्ष होता है। तो आंख यहाँ पे क्या है, तद्भव शब्द है। अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? दिनकर, दिवाकर, प्रभाकर या सूरज। तो सूरज यहाँ पे क्या है, तद्भव है, क्योंकि सूरज का जो तत्सम होता है सूर्य होता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, तत्सम तद्भव शब्द क्या है, उनतीस, हाँ, मक्खन का तत्सम शब्द। तो मक्खन का जो तत्सम शब्द हो जाएगा मृक्षण हो जाएगा, डी हो जाएगा इसका सही आंसर। और अंतिम क्वेश्चन है आज का, निम्नलिखित शब्दों में से एक तत्सम शब्द क्या है? तो यहाँ पे जो तत्सम शब्द है वो है खरपर, और खरपर का तद्भव रूप क्या होता है, खपड़ा या खोपड़ा। तो डी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। तो टॉप थर्टी क्वेश्चन दोस्तों तत्सम तद्भव शब्दों के, और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से कई बार एग्जाम में प्रश्न बन चुके हैं और आगे भी बनते रहेंगे। और इसी प्रकार के आपको अधिक से अधिक प्रैक्टिस करनी है तत्सम तद्भव शब्दों की। उसके लिए आप हमारी हिंदी व्याकरण की पीडीएफ E-book डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे आपको नोट्स और इसी प्रकार के बहुत सारे MCQ भी उसमें दिए गए हैं, तो वहाँ से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं या कई कई अन्य माध्यम भी है प्रैक्टिस करने के, कई बुकों से आप प्रैक्टिस अधिक से अधिक आपको करना है और अच्छा सा अच्छा स्कोर दोस्तों आप तभी कर पाओगे हिंदी में। कंटिन्यूटी आपको बनाए रखनी है और लगातार आपको पढ़ाई करती रहनी है और प्रैक्टिस आपको हिंदी में करनी ही करनी है। जिन जिन टॉपिकों के लिए मैंने विशेष तौर पर बोल रखा है, अभी जो विलोम शब्द आज लेक्चर हुआ उसमें भी आपको प्रैक्टिस अधिक से अधिक करनी है। पर्यायवाची हो गए, अनेकार्थी शब्द, तत्सम तद्भव शब्द, तो इस प्रकार के ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिसमें लगातार प्रैक्टिस करने से ही आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो दोस्तों यह था आज का टॉपिक और उम्मीद करेंगे कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो से, तब तक के लिए धन्यवाद।